स्वागत है आपके एक और नई वीडियो में। आपका भाई आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट लेके आया है। भाई एक ऐसे altcoin के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ जो कि बहुत बेहतरीन काम कर रहा है और फॉर श्योर वो पोर्टफोलियो में आपके होना ही चाहिए। उस altcoin के बारे में मैंने आपको काफ़ी बार बताया है, लेकिन आज एक बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है उस altcoin को लेकर, तो मैं आपके साथ फटाफट शेयर कर देता हूँ। उससे पहले मैं आपको बता दूँ, आज जो प्राइस है बिटकॉइन का वो लगभग सत्रह हज़ार के करीब है। इथीरियम की बात करें तो तेरह सौ डॉलर के करीब मार्केट में ट्रेड कर रहा है प्राइस इथीरियम का। देखो मार्केट में वॉल्यूम बिल्कुल भी नहीं है अभी, है ना, और फर्स्ट वीक भी अब ख़त्म होने जा रहा है। हमें उम्मीद है कि सेकंड वीक में आपको मार्केट में वॉलेटिलिटी देखने के लिए मिलेगी, क्योंकि बहुत सारे इवेंट होने वाले हैं सेकंड वीक में। तीन चार चीज़ें होने वाली हैं, फेड की मीटिंग होने वाली है, एफओएमसी की वो निकल इन्फ्लेशन रेट निकल के आने वाला है। तो भैया ये चार पाँच इवेंट हैं जो कि मार्केट में आपको वॉलेटिलिटी लेके आएंगे, ठीक है। लेकिन फिलहाल यहाँ पर कोई भी वो नहीं है। अगर आपको ट्रेड देखनी है तो मैंने ऑलरेडी आपको बताया हुआ है कि सत्रह हज़ार छः सौ सात सौ के करीब से अगर आप बिटकॉइन में देखना चाहते हो शॉर्ट तो देख सकते हो। अपना स्टॉप लॉस अठारह हज़ार पर आप रख सकते हो। अगर बिटकॉइन जाए तो वहाँ पर अपना शॉर्ट आप बना सकते हो, ठीक है। चलो अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में। जो पहली न्यूज़ है, मैं आपको डराने के लिए न्यूज़ नहीं बता रहा, लेकिन हाँ एक चीज़ आप सीखना इस चीज़ से, आपको सीखना ये है कि भाई जितने भी ऑल्ट कॉइन्स हैं ना Crypto Market में, ये सारे सर्वाइव नहीं करेंगे। एक डेटा मेरे पास निकल के आया है, ये डेटा बताता है कि 2014 में जितनी CryPTOCURRENCIES लॉन्च हुई थी उनमें से 91% जो CryPTOCURRENCY हैं वो आज की डेट में डेड हो चुकी हैं। 2017 में जो लॉन्च हुई थी उनमें से 704 कॉइन डेड हो चुके हैं, ठीक है। जो 2018 में लॉन्च हुए थे उनमें से 751 जो ऑल्ट कॉइन्स हैं वो डेड हो चुके हैं। कहने का अर्थ क्या है मेरे भाई? कहने का अर्थ ये है कि हर साल नए नए ऑल्ट कॉइन्स आते हैं। अभी आप देख लो, हाल ही में ही एक altcoin आया जो मीम टोकन है, उसमें लोगों ने अपना पैसा लगा दिया, लेकिन जब 2022, 2023, 2024 में रिपोर्ट निकल के आएगी 2022 की 23 की, तो भाई आप देखना उस altcoin का भी नाम होने वाला है। तो ऐसे प्रोजेक्ट होते हैं Crypto Market में जिसमें भी आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करना, हर एक प्रोजेक्ट में आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करना। अच्छा, क्या आप एक चीज़ नोटिस कर रहे हो, 2014 में लगभग 91% ऑल्ट कॉइन्स गए, ठीक है। 2017 में 704 गए, 2018 में 751 गए, लेकिन बिटकॉइन इकलौता बिटकॉइन ऐसा है जो कि 2014 से अब भी सर्वाइव कर रहा है और ये सर्वाइव करेगा। तो भाई बिटकॉइन पर अपना मेन फोकस रखें और जो ऑल्ट कॉइन्स हैं सिर्फ मेन मेन है वो उठाएं, अदरवाइज हो सकता है कि भाई पोर्टफोलियो में से आधे कॉइन गायब भी हो सकते हैं। क्यों हो सकते हैं? क्योंकि डेड हो जाए। नेक्स्ट अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट अपडेट क्या है? नेक्स्ट अपडेट आ रही है मेरे भाई, कहाँ से नेक्स्ट अपडेट आ रही है आपकी? आ, सर we, आ, एक मिनट रुकिएगा, सर्बिया से, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट आपकी आ रही है सर्बिया से। तो बेसिकली सर्बिया ने क्या करा है, जो वहाँ के प्रिंस हैं, ठीक है, जिनका नाम क्या है, जिनका नाम है प्रिंस फिलिप, ठीक है, इनका नाम है। इन्होंने कहा है कि जो सर्बिया है वो बहुत जल्दी क्रिप्टो को एक्सेप्ट कर सकता है और बिटकॉइन को हम अपनी कंट्री में किस तरह से लेके आएँ, ठीक है, उसके ऊपर काम काज कर रहा है, ठीक है। देखो थोड़ा सा यहाँ पर वीडियो में ना थोड़ा सा आपका आ, कह सकते हो ऊपर नीचे हो सकता है। रीज़न क्या है, क्योंकि मैं ये इमरजेंसी में वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, क्योंकि न्यूज़ आपको आपके पास पहुँचानी इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अच्छा, नेक्स्ट और लास्ट अपडेट क्या है भाई? लास्ट अपडेट है आपकी कहाँ से, वो है आपकी एक ऐसा प्रोजेक्ट जो कि मार्केट में बहुत अच्छा काम कर रहा है। वो कौन सा है भाई? वो है पॉलीगॉन मैटिक। मैं आपको बता दूं अभी अभी की न्यूज़ है, थोड़ी देर पहले की न्यूज़ है भाई। मैटिक ने ना अभी अभी पार्टनरशिप करी है मास्टर कार्ड के साथ, तो इतनी बड़ी पार्टनरशिप है ये, और ये वेब थ्री में अब काम करने जा रहे हैं मास्टर मास्टर कार्ड के साथ पार्टनरशिप करके। तो यार मैंने ऑलरेडी आपको बताया हुआ है कि जो मैटिक है वो एक ऐसा कॉइन है जिसने कि मैक्सिमम जितनी बड़ी बड़ी जो वीसीज हैं, जो बड़े बड़े जो कैपिटल वेंचर्स हैं, फर्म्स हैं, उनके साथ पार्टनरशिप कर रखी है। तो भाई मैटिक को किसी भी हाल में छोड़ना मत, मैटिक को अपने पोर्टफोलियो में होल्ड करके रखना। अच्छा, एक तरफ जहाँ पर इंडिया में पता नहीं है क्रिप्टो में क्या होगा, क्रिप्टो कैसे करेगी, ठीक है, क्रिप्टो के ऊपर कितना टैक्स लगाएं, टैक्स लगाने के बावजूद भी उसको लीगल करें इलीगल करें, भाई ये नहीं पता। लेकिन पोर्चुगल एक कंट्री आप सभी को पता है, पोर्चुगल में एक बहुत बड़ा क्रिप्टो को लेकर एक बयान आया है, और पोर्चुगल के जो आ, कह सकते हो आप जो वहाँ के रूलर हैं, या आप कह सकते हो वहाँ के जो पीएम हैं, पीएम नहीं है वहाँ पे प्रेसिडेंट हैं, ठीक है, तो उनका कहना यह है कि जो भी टैक्स आएगा, जो भी गेन्स आएंगे बिटकॉइन से, उनके ऊपर हम टैक्स नहीं लगाएंगे पोर्चुगल के अंदर। तो भाई ये एक बड़ी बहुत बड़ी अपडेट है, बस इतना रखना चाहूँगा। Thank you so much, bye, take and be safe. CryptoCurrency जिंदाबाद, Crypto Market जिंदाबाद, क्रिप्टो इन्वेस्टर जिंदाबाद।